सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। अनिल यादव सर के साथ में रहा था, हमारे जो सीनियर लीडर हैं उन लोगों के माध्यम से किया गया था, जिसमें कुछ सवालों को लिया गया था और अनिल यादव के बीच में रखा गया था। तो वो क्या-क्या सवाल है, आज हम उस सवालों के ऊपर में बात करेंगे और उसका क्या जवाब मिला वो भी हम बताएंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल पे क्लिक करके साथ में। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होगा तो उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो को आगे नहीं बढ़ाते हुए मैं आपको सीधा उन सवालों के ऊपर में लेके चलते हैं कि क्या-क्या सवाल किया गया और क्या उनका जवाब मिला। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारे लोगों का ये सवाल रहा था कि हम जो स्टेकिंग कर रहे हैं, अभी जो कंपनी हमें टोकन दे रही है और उस टोकन का जो हमें स्टेकिंग हो रहा है तो उसका क्या प्रॉफिट होगा और कब तक मिलने वाला है। तो दूसरा चीज़ इसमें एक सवाल आया था कि एम एम I T का जो रेट है वो क्या 10 महीने के अंदर में 10 गुना 20 गुना बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा, ठीक है। इसके बाद कुछ लोगों ने सवाल किया कि सर हमने आपको 100% इन्वेस्टमेंट किया था तो उसका 20% आप क्यों दे रहे हैं, बाकी का 80% मेरा क्या हुआ। इसके बाद सवाल आया कि जो जिस आईडी मतलब जिनका आईडी सौ डॉलर का था तो उसका रीस्टेक कैसे होगा, ठीक है। या फिर उन्होंने कुछ विड्रॉल किया हुआ है और उनका वॉलेट के अंदर में सौ डॉलर से कम है तो फिर उनका स्टेक कैसे होगा। इसके बाद न्यू आईडी के ऊपर में बात किया, सवाल किया गया कि जिनका जो लोग मतलब लास्ट टाइम इस सितंबर के अंदर में या फिर लास्ट अगस्त के अंदर में जिन्होंने नया रीस्टेक किया था या नया बिजनेस डाला था तो उनका पैसा कैसे और कब तक मिलेगा। तो ये सारे सवाल हैं फ्रेंड्स। इन सभी सवालों का जवाब हम एक एक करके आपको बताते चलेंगे कि उनका क्या जवाब रहा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टेकिंग की बात किया गया था कि जो हम स्टेकिंग कर रहे हैं तो उसका प्रॉफिट हमें किस प्रकार मिलेगा। तो कंपनी का कहना है कि यहाँ पे हम जो स्टेकिंग करवा रहे हैं लोगों का, वो सीधा डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म के ऊपर में जो हमारा ग्लोबल स्टेक है, जैसे ट्रस्ट वॉलेट हो गया, मेटामास्क हो गया, ये क्या है पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म के ऊपर में, यहाँ पे कोई वो किसी के हाथ में नहीं होता है। उसी प्रकार से ग्लोबल स्टेक जो है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, वो सीधा समझिए आपका अकाउंट हो गया, आपका वॉलेट हो गया, वो आपके हाथ में है। तो यहाँ पे जो हम स्टेकिंग करवा रहे हैं तो वो पूरा पूरा आपका हो गया। तो वहाँ पे आप स्टेकिंग तो कर दिए और ये स्टेकिंग आपका 10 महीनों के लिए रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स, कितने 10 महीनों के लिए, जो 300 दिन का बताएगा, जिसमें आपको 6% ए पी आर मिलेगा, सालाना 6%। लेकिन कंपनी का कहना है कि ये जो 6% आप छोटा अमाउंट मत देखिए, क्योंकि ये जब रेट बढ़ता जाएगा ना तो धीरे धीरे इसका परसेंटेज भी बढ़ता जाएगा। जहाँ पे आपका अभी अगर डबल हो जाता है तो आपका 6 से 12% हो जाएगा, है ना, मतलब अभी आधा परसेंट आपको समझिए तो मिल रहा है मंथली का, तो वो फिर आपका 1% हो जाएगा, फिर 2% होगा। इस तरह से बढ़ते बढ़ते आपका 10 महीना तक जाते जाते वो 6% सीधा 60% में तब्दील हो जाएगा। और ये हो गया। इसके बाद आपको जो स्टेकिंग करने के बाद में जो इंटरेस्ट के रूप में आपको मिलता है ना, डेली बेसिस पे सेकंड 10 सेकंड जो बढ़ता रहता है, आप उसको क्लेम करके इंस्टेंट निकाल सकते हैं, अपने ट्रस्ट वॉलेट पे ले सकते हैं और आप उसका कैश कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ है, यहाँ पे कंपनी से जो सवाल आया था कि क्या गारंटी है कि 10 महीने के अंदर में कंपनी का जो एम एम आर टी टोकन है उसका रेट बढ़ेगा, अगर नहीं बढ़ा तो क्या होगा। तो उसका जवाब ये था कि फ्रेंड्स देखो, मैं इसके ऊपर मैं पूरी तरीके से काम कर रहा हूँ और इसका मैं पूरी मार्केटिंग करूँगा ज़बरदस्त तरीके से, तो रेट इसका बढ़ेगा बढ़ेगा, क्योंकि आने वाला टाइम में 7 महीने के अंदर में बिटकॉइन का हाल्विंग है, फिर बहुत बड़ा बुलरन आने वाला है, तो उस कंडीशन में हमारा टोकन का वैल्यू बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और इसके वजह से इसलिए बढ़ेगा क्योंकि हम यहाँ पे होल्डर्स की संख्या बढ़ा रहे हैं। जितना ज़्यादा, जितना बड़ा होल्डर्स होगा उसके अनुसार से हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर में लोग आएंगे और उसका ट्रेड करेंगे, तो इस तरीके से हमारा बढ़ेगा। तीसरा सवाल आया था यहाँ पे कि जितने लोगों का आईडी के ऊपर में सौ डॉलर से कम फंड है तो उसका री स्टेक कैसे होगा, यानी स्टेकिंग कैसे होगा। तो उसके लिए कंपनी ने ऑप्शन दिया हुआ है कि आपका आईडी के ऊपर में ऑप्शन दिया हुआ है स्टेकिंग, क्रिप्टो स्टेकिंग ट्रांसफ़र का। तो अगर आपके पास में 2-3 आईडी, 4 आईडी है तो उस सारे फंड को एक जगह इकट्ठा कर लीजिए और उसके बाद आप स्टेक कर सकते हैं। लेकिन जिसका एक ही आईडी है, सौ डॉलर की आईडी है, उसका फंड कम है तो उसका कैसे होगा, तो उसके लिए भी कंपनी ऑप्शन ला रही है, वो भी आप स्टेक कर पाएंगे, तो इंतज़ार करिए उसका। इसके बाद यहाँ पे सवाल आया था कि आ, हमने आपको एक हज़ार डॉलर डाला, आप उसका दो सौ, दो सौ डॉलर का ही आप टोकन दे रहे हैं, बाकी का आठ सौ डॉलर हमारा क्या हो गया। तो कंपनी का समझिए कि यहाँ पे घुमा फिरा करके जवाब दे रहा है, ठीक है, कि हमारे पास में जितना टोकन है उसका फिफ्टी परसेंट हम कम्युनिटी में बांट रहे हैं, बाकी का थर्टी परसेंट आपका बर्निंग में जा रहा है और कुछ हम दस परसेंट हम अपने पास रखे हुए हैं, इस तरीके से सवाल कर रहा है। लेकिन ये सही सवाल है कि हमने आपको जितना दिया है उसका आप स्टेकिंग में क्यों दे रहे हैं, क्यों नहीं दे रहे हैं, आपको वो देना चाहिए। लेकिन जवाब ही घुमा फिरा करके दे रहा है, जो जिसका कोई मतलब नहीं निकलता है। इसके बाद फ्रेंड्स न्यू आईडी का कि बहुत सारे लोगों का वहाँ पे जितने लोग लोगों ने अपनी बात को रखा, उसका लास्ट में एक ही सवाल था, एक ही रिक्वेस्ट था कि आप अभी जितने लोगों ने रिसेंटली जो पेमेंट किया है, जो बिजनेस दिया है, उसका हंड्रेड परसेंट पैसा उसको मिलना चाहिए। चाहे आप जिस प्रकार से दे रहे हैं उसी प्रकार से दीजिए या फिर आप उसको एक बार में दीजिए, लेकिन हंड्रेड परसेंट उसको दीजिए। उस पर कंपनी ने कहा कि हम इस पर भी आ, काम कर रहे हैं और लास्ट मंथ के एंड तक उसका भी हम निकालेंगे कुछ सॉल्यूशन, जिससे कि लेने वाले भी खुश हो जाएंगे और देने वाला भी प्रॉब्लम नहीं, नहीं रहेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से फ्रेंड्स बहुत सारे सवाल थे, बहुत सारे लोगों का था और कुछ कुछ लोगों ने तरह तरह की बातें भी बोला, अपना रोना धोना सुनाया कि ऐसा हो गया, अगर पैसा नहीं मिलेगा तो बहुत कुछ हो सकता है, यहाँ पे प्रॉब्लम लोगों का, कोई घर छोड़ के निकल गया है, कोई सुसाइड करने पे उतारू हो जाएंगे, तो इसके लिए आप ज़रूर प्रयास करिए। तो कंपनी इन सभी चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहा है, मतलब कोई मतलब ही नहीं बन रहा है ये सब बोलने का उसके सामने, क्योंकि इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है उसको। ठीक है, आपके साथ क्या हो रहा है, आप उसको सुनाने जाएंगे तो वो अपनी कहानी सुना रहा है कि हम भी तो प्रॉब्लम में झेल रहे हैं, हम भी परेशान हो रहे हैं, हम भी आप चाहते हैं कि सबका पैसा निकल जाए ताकि हमारा जो फेस वैल्यू होगा, हमारा जो कैपिटल होगा वो लॉस में ना जाए। तो ये सभी चीज़ें बोल रही है। बस यही है फ्रेंड्स कि अगर आप स्टेकिंग कर रहे हैं तो स्टेकिंग करिए, लेकिन जब प्रमोशन की बारी आती है ना तो प्रमोशन का भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिए, क्योंकि प्रमोशन करेंगे ना तो हमारा ही फ़ायदा होगा, क्योंकि जब टोकन का वैल्यू बढ़ेगा तो हमारा पैसा बढ़ेगा। ये ध्यान रखिएगा, ये ज़रूर करिएगा, क्योंकि मजबूरी में ही सही, जब कर रहे हैं तो करिए, इससे फ़ायदा हम सबको हो सकता है। टोकन बढ़ाना और बढ़ना कम्युनिटी के ऊपर होता है, और यहाँ पे हम अगर साथ इसमें करते हैं अपना पैसा बढ़ाने के लिए तो शायद बढ़ेगा। तो यही मैं कामना करना चाहता हूँ और मैं ये कोशिश करता हूँ कि जो भी हो अच्छा हो, ताकि सबका पैसा निकल जाए। यही चंद शब्दों के साथ मैं यहाँ पे अपने वाणी को विराम करना चाहता हूँ और फिर मिलते हैं नए अपडेट में नए सवालों का जवाब ला ला करके। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।